नमस्कार, अन्नपूर्णा आपकी रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ vegetable sandwich, वो भी बिल्कुल इजी तरीके से। यहाँ पे मैंने लिया है एक खीरा, एक मीडियम टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज, काला नमक, काली मिर्च और सॉस। सारी सब्जियों को मैंने अच्छे से वॉश करके बारीक बारीक चॉप कर लिया है। यहाँ पे मैंने लिया एक बड़ा बर्तन, जिसमें मैं डाल देती हूँ सारी सब्जियाँ। सुबह सुबह की भागम दौड़ में जहाँ टाइम की कमी रहती है, आप इस तरह से बना के खा सकते हैं। ये हेल्दी नाश्ता है। जो बच्चा सब्जी खाना पसंद नहीं करते हैं, आप उनको इस तरह से बना के दे सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। सारी सब्जियाँ तो वो मैंने एक बड़े बर्तन में डाल दी है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ काली मिर्च, काला नमक और सॉस। सबको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। आप एक बार इस तरह से बना के खाइए, हर बार इसी तरह से sandwich बना के खाना पसंद करेंगे, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। यहाँ पे मैंने लिए ब्राउन ब्रेड, आपके पास जो भी ब्रेड है आप वो ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक ब्रेड ली है जिस पे लगा लेती हूँ सब्जी। ये बिल्कुल कम समय में बन के तैयार हो जाती है, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। आप इसको चाय के साथ में, सॉस के साथ में, जैसे आपको पसंद हो आप वो खा सकते हैं। मैंने एक ब्रेड ऊपर लगा दी है और इसी तरह से मैं जो सारी ब्रेड है वो तैयार कर लेती हूँ। गैस ऑन करती है, चढ़ा दिया मैंने पैन। यहाँ पे मैं लगा रही हूँ घी, आप बटर लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने रख दिया sandwich. गैस को मैंने बिल्कुल कम रखी है। अगर आप फुल गैस पे बनाओगे तो आपकी जो sandwich है वो कुरकुरी और अच्छी नहीं बनेगी। पलटे की सहायता से इस तरह से दबाते हुए मैं इसको सेक लेती हूँ। पलटते हुए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है, कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है। इसी तरह से मैं पलटे से दबाते हुए इसको सेक लेती हूँ। इसी तरह से मैं जो सारी sandwich है मेरी वो बना लेती हूँ। कम घी में और कम समय में बहुत ही ज़्यादा अच्छा नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। sandwich मेरी बन के तैयार हो चुकी है। मैं लगा लेती हूँ प्लेट्स। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.